नमस्कार में ममदासिफ और आप देख रहे हैं इस पे नई निउज इस पे नई निउज में बात करेंगे जी 23 नेताओं के बारे में जी हां यही नेता जो कॉंग्रेस की बैंड बजा रहे हैं यही नेता जो गांधी परिवार पर हमला कर रहे हैं, सवाल को खड़े कर रहे हैं, तभी अशुक गहलूत करते हैं कि अब सब कुछ ठीक हो गया, फिर अशुक गहलूत यह भी कहते हैं कि G23 की नेता मान गए हैं और आने वाला दिन बहुत अच्छा होते वाला है, फिर वो यह संसद में जो है टाइम पूरा हो रहा है और वो जो है वहां से अब रिटायर होने वाले, तो उन लोग के लिए जो एक बड़ी ख़बर है, फिर बदल में धूम थाम से होंगी, और पियम मोदी ने इन तमाम रिटायर लोगों को लेकर बाखुबी कहा भी था, कि अनुभब यह experience, यह तजर्वा लोगों से share करेंगे, यही बहुत बड़ा ग्यान होगा, तो यह एक तरफ यह खबर है, लेकिर दूसरी तरफ Congress को क्या होगा, Congress का क्या होगा, यह एक बड़ा सवाल है, जिस पर लोगों की निगाएं है, कि वो ही G23 के नेता, लोगों के लिए जो है, Congress क क्यों ने दिखा रहे, बोची मेहनत की ने रहा, गांधी परिवार के लिए खली हमलावर क्यों हो रहे, यह बड़ा सवाल है, जिसका इंतजार करना बहुत सब्सक्राइब है, बहुत सब्सक्राइब है, बहुत कमी है, उसका क्या होगा, Congress का क्या होगा, इस पर आखिर कौन मंधर करेगा, यह बड़ा सवाल है, देखना होगा, कि G23 के ने दा क्या आगर वाकरी में मान गए हैं, तो Congress को कहां तक ले उचाहेंगे, फिलाज यतना यह बाद कर दो देता है, स्कुए नाइनिस, प्सक्राइब है, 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